मैं बना रही हूँ बहुत ही swadisht matar paneer ki sabji। तो मैंने पाव मटर लिए हैं, इन्हें उबलने के लिए छोड़ दिया है। करीब पाँच मिनट तक उबालूँगी। घर पर ही paneer बनाया है मैंने, तो ये paneer करीब डेढ़ पाव से ऊपर है। तो मैंने इन्हें काट लूँगी पीसेज में। और मटर ये हमारे अब उबल चुके हैं, तो मैं निकाल दूँगी इसको। बहुत ज़्यादा तामझाम नहीं किया है मैंने इसमें, तो बहुत ही simple tarike से लेकिन बहुत अच्छी और टेस्टी सब्ज़ी बनी है। तो सारे मटर मैं इस तरह से निकाल लूँगी। और अब मैं नेक्स्ट प्रोसेसिंग paneer को पीसेस में काट लूँगी। और इसके साथ में हमें चाहिए तीन बड़े टमाटर, चार पांच प्याज और तीन हरी मिर्ची और थोड़ा सा लहसुन। मैंने यहाँ दो गांठ ली है, आप कम भी ले सकते हैं। और इन्हें हम चॉप कर लेंगे। और कढ़ाई चढ़ा दी है मैंने और डालूँगी मैं इसके अंदर जीरा तेल के गर्म होने पर। तो आधा चम्मच मैंने यहाँ जीरा डाला है। इसके चटकने पर डाल दूँगी मैं प्याज और हरी मिर्च। मैंने यहाँ पेस्ट नहीं बनाया है और इनको चॉप किया है। और इसके बाद डालूँगी मैं इसके अंदर टमाटर, वो भी मैंने चॉप ही किए हैं। हमेशा पेस्ट बनाकर सब्जी बनाते हैं, इस बार मैंने सारी चीज़ें चॉप की है। ऐसे भी बहुत बढ़िया बनती है matar paneer ki sabji। अब डालूँगी सूखे मसाले, डेढ़ चम्मच छोटे वाले मैंने डाली है यहाँ लाल मिर्च पाउडर और वन फोर्थ छोटा चम्मच डाला हल्दी। स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे इसके अंदर। और अब डालेंगे एक चम्मच छोटा वाला धनिया पाउडर। और ये लहसुन जो हमने पीस लिए थे वो डाल देंगे। और अब मसालों को पकाएंगे। थोड़ा सा पानी हमने डाल दिया है। मसाले हमारे जब पक गए हैं ये, तो अब हम डालेंगे इसमें मटर और करीब पाँच सात मिनट तक पकाएंगे हम मटर को, ताकि मसाला इनमें बैठ जाए। और ये इस तरह से हम मटर को पकाएंगे। थोड़ा सा पानी डाल लेंगे और पकने देंगे इनको। ढक्कन लगा देंगे। अब पाँच सात मिनट बाद हम इन्हें संभालेंगे। देखिए आप, बहुत ही बढ़िया कलर आया है सब्जी में और आप देख ही सकते हैं इतनी अच्छी लग रही है हमारी सब्जी देखने में ही। तो अब डालेंगे हम paneer.
होममेड paneer है, एकदम शुद्ध। मिलाएंगे इसको हम करची से। देखिए कितनी अच्छी सब्जी बनी है हमारी। पानी डालेंगे थोड़ा सा। आप इसको चावल के साथ खाइए, रोटी के साथ खाइए, पूड़ी के साथ खाइए। तो कैसी लगी मेरी रेसिपी? और इसमें डालेंगे हम थोड़ी सी नागौरी मेथी, बहुत ही बढ़िया स्वाद आएगा इससे। और अब हमारी ये सब्जी रेडी है। कैसी लगी मेरी रेसिपी? अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।